Kerala में प्लास्टिक का कचरा बीनने वाली स्थानीय नगरपालिका की 11 महिलाएँ कर्मियों पर छप्पड़ फाड़कर धनवर्षा हुई है। इन गरीब महिलाओं ने आपस में पैसे इकट्ठा कर कर लॉटरी का एक टिकट खरीदा था और अब इसका 10 करोड़ रुपए का जैकपॉट लग गया। आपको बता दें कि केरल के मलापुरम की इन 11 महिलाओं में से किसी की भी स्थिति ढाई सौ रुपये की लॉटरी टिकट खरीदने की नहीं थी, इसलिए इन्होंने आपस में 25-25 रुपए जमा करके ढाई सौ रुपये का एक लॉटरी का टिकट खरीदा था। बुधवार को जब ये महिलाएँ घर घर जाकर कूड़ा बीनने लगे और प्लास्टिक के कचरे को लेकर नगरपालिका गोदाम में पहुँची तो उन्हें लॉटरी जीतने वाला नंबर पता चला। हरे रंग का ओवरकोट और रबड़ के दस्ताने पहनी इन महिलाओं की खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहा। केरल की लॉटरी विभाग ने घोषणा की कि इन महिलाओं के खरीदे गए टिकट ने 10 करोड़ रुपए का मानसून बम्पर अवार्ड जीता है। आपको बता दें कि ये खबर आग की तरह फैल गई है और गुरुवार को नगरपालिका के गोदाम परिसर में लोग इन लॉटरी विजेता महिलाओं से मिलने आने लगे और उन्हें बधाइयां देने लगे। इनमें से राधा नाम की एक विजेता ने कहा है कि उन सबकी खुशी का ठिकाना कोई नहीं है जब उन्हें पता चला कि उन लोगों को पहला इनाम मिला है। हम सभी के जीवन में बहुत कठिनाइयां हैं और अब इस रकम से हम लोगों की समस्याएं बहुत हद तक दूर हो जाएंगी। आपको बता दें कि इस बार चमका है योग लोग का भाग्य। इन महिलाओं को परंपरा नगरपालिका से संबंधित हरित कर्म सेना से पैंतीस सौ रुपये से लेकर चौदह हजार रुपये तक का वेतन मिलता है। हरित कर्म सेना की अध्यक्ष शीजा ने कहा है कि इस बार बहुत ही योग्य और ज़रूरतमंद लोगों का भाग्य चमका है। इनमें से कईयों को कर्ज उतारना है और किसी की बेटी की शादी करनी है। मज़े की बात यह है कि इन महिलाओं ने दूसरी बार लॉटरी का इनाम जीता है। पिछले साल इनमें ओनम बम्पर लॉटरी ऐसे ही खरीदी थी और पैंतालीस सौ रुपये का इनाम जीता था। तब भी इन लोगों ने मिलजुल कर टिकट इकट्ठा किया था और मिलकर ही इनाम की राशि आपस में बांट ली थी। अब इनके तो चांदी चांदी हो गई है कि आखिरकार दस करोड़ रुपए का ये करेंगी क्या।